हाय स्टूडेंट, ये नोटिस के लिए काफ़ी समय से काफ़ी स्टूडेंट वेट कर रहे थे। क्या हुआ था कि counselling कुछ समय के लिए स्टे कर दी गई थी, रोक दी गई थी किन्हीं कारणवश। तो ये अब वो सुचारू रूप से नई टाइम टेबल के अकॉर्डिंग counselling कराई जाएगी। टाइम टेबल क्या है, ध्यानपूर्वक सुनिए, वीडियो को आके देख दिए। और हाँ, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि Ayurveda counselling और भी Ayurveda की जानकारी के लिए हमारा चैनल हमेशा जानकारी देता रहेगा। तो बताते हैं, अपहर्या मतलब किन्हीं कारणों से यूपी Ayush यूजी counselling 2023 के तृतीय चक्र की दिनांक 22 को प्रकाशित समय सारणी में निलंबित संशोधित किया गया है। मतलब बाईस, बाईस दस में ये संशोधित किया गया है। चलो ठीक है, कोई इशू नहीं, वो अलग बात है। अब देखते हैं क्रम संख्या में, यहाँ से हम देखते हैं कि अंतिम सीट आवंटित सूची का प्रकाशन, मतलब सीट कब होगी, तो 31 तारीख साढ़े छः बजे, मतलब आज ही शाम को छः बजे तक आपको जो आपको टेंटेटिव अलॉटमेंट लेटर जो निकलता है वो निकल जाएगा, आ जाएगा। आपको फिर नोडल सेंटर पर कब जाना है, 1 तारीख से लेकर के 2 तारीख तक, मतलब 1 तारीख को 2 तारीख को। अब वो किस किस को कब जाना है वो एक नोटिस अलग से आएगा, वो मैं बता दूंगा। जाना पड़ेगा नोडल सेंटर पर, वेरिफिकेशन, फिजिकल वेरिफिकेशन कराने के बाद फिर आपको अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना है। उसके बाद 4 तारीख तक आपको शाम के 5 बजे तक कॉलेज में जाके प्रवेश लगना है। फीस जमा करके आपको अपनी counselling की प्रक्रिया पूरी एंड करनी है कॉलेज में जा कर के, है ना। आपका एडमिशन माना जाएगा। ये है आपका पूरा, यही नोटिस है, यही न्यू नोटिस है, है ना। इसी के अकॉर्डिंग अब सब कुछ होगा। वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.